नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। डीएलएड सेकंड सेमेस्टर पहले दो पेपर हो चुके हैं, जिसमें पहला पेपर मुझे मिला है इसलिए उसका सॉल्यूशन करा रहे हैं। दूसरा वाला पेपर जिसके पास भी पेपर हो भेजना चाहते हो तो इनमें से किसी माध्यम से पेपर भेज सकते हैं ताकि आपका सॉल्यूशन करा सकें। फेसबुक पर डायरेक्ट Balaji Study Adda सर्च कर सकते हैं। टेलीग्राम पर Balaji Study Adda नाम से चैनल है, पर अगर यूजर नेम सर्च करेंगे विमल सेवनटीन जेड तो आपको आईडी मिल जाएगी, वहां से भी आप भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम पर विमल सिंह सेवनटीन जेड नाम से भेज सकते हैं और जीमेल आईडी पर भी आप भेज सकते हैं। तो जो भी सेकंड वाला पेपर दिए हैं, अगर चाहते हैं सॉल्यूशन कराना तो भेज दीजिएगा, तो हम सॉल्यूशन करा देंगे। तो देखिए एक एक क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न, और मैं आपको दिखाऊंगा कल जो मैंने मैराथन कराई थी, एक एक क्वेश्चन वहीं से ही आपको देखने को मिलेगा। और जो पहले एमसीक्यू कराए थे वो तो आपके प्रीवियस ईयर वैसे ही रिपीट होते हैं, तो उसको दिखाने का कोई मतलब है नहीं। सबसे पहला क्वेश्चन, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, किसका है? कितनी बार मैंने बताया, जॉन डीवी ने त्रिमुखी प्रक्रिया के बारे में बताया, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। साथ ही कल का थोड़ा सा मैराथन का भी आपको वीडियो दिखाते चलते हैं। देखिए कल ही का ये 20 घंटे पहले का वीडियो, और इसमें ही 19 दिसंबर 2022 के लिए हमने मैराथन दोनों पेपर के लिए एक साथ कराई थी। जॉन डीवी के बारे में यहीं पर आपको बताया था, यहीं बताया था त्रिमुखी प्रक्रिया और द्विमुखी प्रक्रिया किसने किसने दी है, तो वही पहला क्वेश्चन था। दूसरा प्रश्न आपका है, शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो शारीरिक विकास भी हो, मानसिक भी हो, सर्वांगीण में सब कुछ आ जाता है, तो यही सही हो जाएगा, बाकी तो ऑप्शन गलत ही नहीं होने का है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था प्रश्नोत्तर विधि के जनक। मैंने हर एक स्क्रीनशॉट लगा करके रखा है आपके लिए ऑलरेडी से। कल ही का वीडियो है, 20 घंटे पहले का। सुकरात क्लियर लिख रहा है प्रश्नोत्तर विधि। यदि आपको ये भी देखना है वीडियो में कहां पर बताया था, तो ये जो लाइन रेड कलर की देख रहे हैं ना, ये मतलब है टोटल वीडियो पूरा है, उसमें यहाँ पर आपका जब वीडियो इतना आप चला लेंगे, वहां पर मैंने बताया था सुकरात जो है प्रश्नोत्तर विधि, तो सुकरात यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न देखते हैं, शिक्षण को रोचक और प्रभावशाली कौन बना देता है? चित्रकला बनाती है, विज्ञान भी बनाता है। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन दिया है, शिक्षण में प्रयुक्त युक्तियां। तो बाकी जब ऑप्शन को ही इसमें इंक्लूड कर लिया गया तो आप बाकी ऑप्शन के साथ क्यों जाएंगे? शिक्षण में जो प्रयुक्त युक्तियां होती हैं, आपकी जो टेक्निक होती है, वो उसको और ज्यादा इंटरेस्टिंग बना देती है। बुनियादी शिक्षा किस दार्शनिक से संबंधित है? कितनी बार बताया मैंने कि एक अकेले महात्मा गांधी जी यहाँ पर जो है वो थे जिन्होंने बुनियादी शिक्षा पर जोर दिया। स्क्रीनशॉट पर भी थोड़ा सा नजर डालते हैं, ये महात्मा गांधी जी के बारे में हर एक एक चीज बताई थी। यहाँ पर मैंने आपको बताया था दो मेन चीज थी इनकी, एक तो ये चाहते थे कि आप रोजगार परक शिक्षा धारण करें, और दूसरा था इनका कि बुनियादी शिक्षा पर विशेष बल देना, तो यही आपका सही हो जाएगा। विश्व जल दिवस हर व्यक्ति जानता है, 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है और जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। तो 22 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मई, ऐसे तीन डेट एक साथ हैं। अगला, पाठशाला को एक बाग, शिशु को पौधा, शिक्षक को माली किसने कहा है? ये प्रीवियस ईयर में भी 2019 में आ चुका है। तो किसने कहा था? फ्रोबेल ने कहा था। और फ्रोबेल की पूरी कहानी हमने आपको एक बताई थी, कल ही वाला वीडियो है, देखिए 20 घंटे पहले का। ये देखिए फ्रोबेल के बारे में मैंने बताया था, ये आपका फ्रोबेल के बारे में है, इनकी पुस्तक तक मैंने बताई थी आपसे। तो हालांकि कुछ भी नहीं पूछा गया था, इनका एक छोटा सा कथन पूछा गया था जो कि प्रीवियस ईयर का रिपीट था। अगला, दिवा स्वप्न नामक पुस्तक के रचनाकार। अगला स्क्रीनशॉट आपका ये रहा दिवा स्वप्न। ये देखिए गिजू भाई बधेका, इसी वीडियो का ही है। जब वीडियो में यहाँ पर आप जाएंगे तो देखिए गिजू भाई बधेका पूरा बताया, इनकी रचनाएं देखिए लिखी हुई है दिवा स्वप्न, यही तो आपसे पूछी गई थी, तो आप आसानी से बता सकते थे दिवा स्वप्न गिजू भाई बधेका जी की रचना है। अगला देखते हैं, घर पर दी जाने वाली शिक्षा क्या कहलाती है? मैंने बताया था औपचारिक और अनौपचारिक के बारे में। औपचारिक मतलब एक औपचारिकता पूरी जैसे स्कूल में की जाती है, और जब कोई आसपास वातावरण ना हो, हर जगह से आप कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, घर में कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, तो वो शिक्षा सब अनौपचारिक शिक्षा में आती है। दसवां प्रश्न, मनुष्य प्रत्येक वस्तु जो प्राकृतिक है अच्छी है, परंतु मनुष्य के हाथों में खराब से हो जाती है। प्राकृतिक वर्ड देखिए इन्होंने दे दिया, हिंट दे दी है। और मैंने बताया था पूरा जोर प्राकृतिक से संबंध में किसने दिया था, तो रूसो ने दिया था, तो बाकी कोई ऐसा ऑप्शन भी नहीं था। तो प्रकृति को देख करके आराम से रूसो पर टिक कर सकते थे। रूसो के बारे में तो मैंने सारी चीजें आपको बताई थी। अगला, प्रोजेक्ट पद्धति किस दर्शन से संबंधित थी? तो प्रोजेक्ट पद्धति भी देखिए बताई थी हमने। स्क्रीनशॉट देखिए, शायद ऊपर साइड लगा हुआ है प्रोजेक्ट, नहीं ये है नीचे साइड। ये देखिए प्रोजेक्ट या योजना विधि के बारे में पूरा मैंने बताया था। प्रोजेक्ट या योजना विधि आपका जस्ट इससे पहले का ही ये पेज है, मतलब ये सारी चीजें लिख करके इसको रब करके फिर हमने प्रोजेक्ट विधि बताई थी कि आपकी इसी को क्रियावाद, व्यवहारवाद, अनुभववाद, फलवाद अलग-अलग नामों से जाना जाता है। प्रयोजनवाद इसका सबसे मेन नाम है, और प्रयोजनवाद में एक सबसे ज्यादा विधि पूछी जाती है वो है प्रोजेक्ट या योजना विधि, वही यहाँ पर अकेली पूछ ली गई। तो मेरे को नहीं लगता सपने में भी ये सवाल आप गलत करेंगे, तो प्रयोजनवाद आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। बारह प्रश्न पूछा गया था मूल प्रवृत्ति सिद्धांत। मूल प्रवृत्ति सिद्धांत कौन से दर्शन पर आधारित था? तो मूल प्रवृत्ति का मतलब होता है, जैसे मैकडूगल का नाम आपने सुना होगा, तो जन्मजात जो हमारे अंदर चीजें होती है ना उसको लेकर के इसमें बताया जाता है। अब इसमें जो आएगा वो प्रकृति सबसे बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि प्रकृति से ही हम सारी चीजें खुला छोड़ देते हैं। रूसो ने भी कहा था उस पर बल देना, तो सिर्फ पहला ही ऑप्शन सबसे बेस्ट है। अगला कह रहा है मूल्य हमारे व्यवहार को क्या करते हैं, दर्शित करते हैं, प्रेरित भी करते हैं, नियंत्रित तो करते ही हैं, ये तो सभी हो जाएगा, ये तो गलत नहीं होना चाहिए। अगला देखिए मकतब पूछा गया। मैंने कहा था जो तीनों शिक्षाएं हैं उससे एक ना एक क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जाता है। मकतब, मदरसा, ये जो है यहीं से इन्होंने पूछ लिया है मुस्लिम कालीन शिक्षा से। ये देखिए दो वीडियो हमने बनाए थे, ये आपका दूसरा वीडियो, ये पहला नंबर पर वीडियो था, ये भी कल ही का ही वीडियो है इसी मैराथन का। एक तीन बजे हमने मैराथन कराई थी, एक आठ बजे कराई थी। तो जो अब स्क्रीनशॉट कुछ तीन बजे वाले हैं, कुछ आठ बजे वाले हैं। तो ये वीडियो में जब यहाँ पर जाएंगे इस हिस्से पर, ये रेड लाइन है पूरी ना, तो इसी में देखिए मुस्लिम कालीन शिक्षा बताया था, ये बताया था उच्च स्तर की जो शिक्षा होती है वो मदरसों में दी जाती है और प्राथमिक स्तर पर जो शिक्षा होती है वो मकतब में दी जाती है, तो मकतब वाला ऑप्शन हो जाएगा। यही तो पूछा गया था, तो प्राथमिक स्तर वाला ऑप्शन पहला वाला सही हो जाएगा, यही यहाँ पर जो है वो पूछा गया था। लास्ट कुछ बहुविकल्पी देखते हैं। आदर्शवाद श्रेष्ठ योगदान किस क्षेत्र में देता है? आदर्शवाद के बारे में यहाँ पर ही था ना, अभी मैंने स्क्रीनशॉट दिखाया था। प्रयोजनवाद ये है आपका आदर्शवाद, इसी में ही था, स्क्रीनशॉट शायद ऊपर होगा। आंसर की डायरेक्ट बात करते हैं। शिक्षण विधि, इसमें मेन योगदान जो है इनका था आदर्शवादी जो विचारधारा वाले लोग थे। पंद्रह बहुविकल्पी हुए। अब देख लेते हैं अति लघु की तरफ थोड़ा सा, और पंद्रह में से कितने सही हुए कमेंट में अवश्य बताइएगा। अगला है रूसो का जन्म कब और कहाँ हुआ था। थोड़ा सा इसको साइड में एक स्क्रीनशॉट आपको जो मैंने दिखाया था वो भी लगा देते हैं कि अगर आपको पेपर भेजना है तो इन सभी माध्यम से भेज सकते हैं। तो रूसो का जन्म, रूसो के बारे में हमने तो सारी चीजें देखी थी, तो इन्होंने तो जन्म ही पूछा है। कहाँ है रूसो भैया? ये रविन्द्रनाथ टैगोर, बौद्धकालीन शिक्षा, ये है आपका रूसो वाला। देखिए रूसो के बारे में बताया मैंने, सत्रह सौ बारह ईस्वी में जन्म हुआ था, जेनेवा में जन्म हुआ था। मैंने तो मृत्यु तक बताई थी, सत्रह सौ अठहत्तर में हुई थी। ये भी देखिए कल ही का वीडियो है, बीस घंटे पहले का, तो आप आसानी से अति लघु का पहला क्वेश्चन कर सकते थे। सत्रह सौ बारह करके आपका यहाँ पर आंसर हो जाता। सत्यम शिवम सुंदरम देखिए पूछा इन्होंने कौन से दर्शन का आधार वाक्य है। मैंने आपको सत्यम शिवम सुंदरम के बारे में तक बताया था। ये देखिए उसी का स्क्रीनशॉट है, कल ही का ही वीडियो है, बीस घंटे पहले का। पाठ्यक्रम में एक्चुअल में ये आता है सत्यम शिवम सुंदरम। सत्यम मत में भूगोल विज्ञान आता था, शिवम में अर्थशास्त्र नीति शास्त्र आता था, सुंदर में सुंदरम में कविता और संगीत आता था। तो ये चारों आदर्शवाद में आपके आते हैं। अगर आपसे इसके टाइप्स पूछे गए होते तो मैंने टाइप्स भी तो आपको बताए थे साथ ही साथ, हालांकि इन्होंने खाली यही पूछा किसमें आता है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका इसका, आदर्शवाद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अट्ठारह क्या पूछा गया, वैश्विक तापमान से क्या मतलब है। वैश्विक तापमान आप लिख सकते हैं, सब तो थ्योरी वाले आगे हैं। मूल्य का क्या अर्थ है, कोई परिभाषा पूछी गई थी। पर्यावरण कौन से दो शब्दों से मिलकर बना है, तो परि प्लस आवरण। स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का क्या नाम था? देखिए स्वामी विवेकानंद की पूरी आर्थिक चिट्ठा कल बताया था हमने, देखिए बीस घंटा पहले का ही वीडियो है। ये स्वामी विवेकानंद, बचपन का नाम क्या है? नरेंद्र दत्त है। सबसे ज्यादा जोर किस पे दिया? चरित्र निर्माण पे। कब हुआ जन्म, किसके गुरु थे, कौन से समाज की स्थापना की, हमने तो सब चीजें बताई थी। तो बचपन का नाम क्या हो जाएगा? बचपन का नाम हो जाएगा नरेंद्र दत्त। आसानी से आप कर सकते थे। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है, ग्यारह सात, कई बार ट्रिक बताई मैंने, ग्यारह जुलाई। शिक्षा का सार्वभौमिकरण, बौद्ध शिक्षा, तो पूरे ही तीनों की बात की थी हमने। बौद्ध शिक्षा हो चाहे वैदिक कालीन शिक्षा हो चाहे वो मुस्लिम कालीन। देखिए कल ही का वीडियो है एक दिन पहले का, और यही है आपका बौद्धकालीन शिक्षा। उद्देश्य देखिए, सत्य निर्माण की प्राप्ति, बौद्ध धर्म प्रचार, शिक्षा, प्रवज्जा संस्कार, केंद्र, उपसंपदा संस्कार, सब तो हमने पढ़ा था। तो एक ये तो एक ही नंबर में क्वेश्चन यानी अति लघु में ही आया था।
शिक्षा के सामान्य उद्देश्य हैं, औपचारिक अनौपचारिक मैंने ऊपर बता ही दिया। शिक्षा के प्रभावी कारक लिख सकते हैं, जनसंचार के बहुत से साधन हैं, प्रदूषण का अर्थ लिख सकते हैं। टैगोर को किस धारणा में विश्वास था? तो इनको प्रकृतिवादी धारणा में। ये क्या चाहते थे इनको, ये इनका मानना यह था कि बच्चे को आप जो है वो खुला छोड़ दीजिए, वही मतलब जैसे प्रकृतिवादी चाहते थे। ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर का हमने जहाँ इसी कली वाले वीडियो में बात की थी ना, यहाँ पर हमने सारी चीजें बताई, इनका जन्म मृत्यु क्या क्या सारी चीजें थी, यहीं पर हमने आपको बताया। एक तो इनका मेन मकसद था जो प्राच्य पाश्चात्य विचारधारा है उसको लेकर के, और दूसरा था कि बच्चे जो हैं अपने आप से खुद डेवलप हो सकें तो उनको खुले में छोड़ दिया जाए, मतलब प्रकृतिवादी विचारधारा के थे। लघु की बात करें, प्रकृतिवाद के योगदान के मूल्यांकन, विद्यालय को शिक्षा का प्रभावशाली साधन, जलवायु परिवर्तन, शिक्षा में जनसंचार की भूमिका, प्रकृतिवाद में पाठ्यक्रम किस प्रकार का होना चाहिए, शिक्षा के प्रभावी कारक के रूप में समाज की विवेचना, जल संरक्षण क्यों आवश्यक है, मॉन्टेसरी पद्धति, औपचारिक शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा में अंतर और सामाजिक और सांप्रदायिक सौहार्द। तो ये सभी क्वेश्चन थे। ओवरऑल कैसा क्या आपका पेपर रहा कमेंट सेक्शन में अवश्य बताइएगा। और जो स्टार्टिंग में हमने आपको सभी माध्यम दिए उनमें से किसी भी माध्यम से आप पेपर भेज सकते हैं ताकि हम पेपर का सॉल्यूशन करा सकें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और लोग साथ शेयर जरूर कीजिएगा, और यदि कोई प्रश्न हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।